एंकिल जी कुछ खाने कुदे दो क्या चल भाग यहां से बहुत तेद दर दो रहागी पेट बे कुछ खिला दो तुमें तो धर्ती में पैदा ही नहीं होना चाहिए था बोजो तुम धर्ती के, चल हट जा यहां से एंकिल दुलार दुलार चुने नहीं अंकल जी कुछ खिला दो चल हड़ यहां से काम धंदा कुछ करते नहीं फिरी का मांग कर खाने की आदत पड़ गई है तुम लोगों को बाई साब काम तो यह तब करेंगा ना जब इसका पेट भरा होगा अगर आप दो रोटी दे देंगे ना तो आपको पुन्न ही मिलेंगा तो भज़े तुभी खिला दे नहीं इसको लेजा फिरी का ग्यान बात ने आ गया बेटा तुम मेरे साथ चलो मेरा ढावा है मैं तुम्हें खाना खिलाता हूँ चल बेटा चल ये ले बेटा पेट भर की खाना और कोई चीच की जरुवत हो तो मुझे बताना ठीके अंकल बेटा कुछ और लेंगा नहीं अंकल जी पेट भर गया बेटा कभी भी भूग लगे ना तो मेरे ढावी पे आजाय करना तुस्से मिलकर ऐसा लगता है कि साथ मैंने कुछ पर निकामा लिया ठीक है अंकल अब में चलता हूँ ठीक है बेटा रोजखान जी सर मैं बेंक के आया हूँ आपने पिछले छे महीने से लोन की किस नहीं वरी है अगर आपने कल तक बेंक का लोन और सारा इंत्रेस नहीं दिया तो तो आमें आपके ढावे को सीज करना पड़ेगा नहीं नहीं सहाब ऐसा मत बोलिए थोड़ा सा समय और दे दीजिए मैं आपके सारे पैसे चुका दूंगा कल्टा का आपका सारा पैसा जमा जाना चाहिए वरना तुम्हारा ढावास की जो चुका है इसमें में कुछ नहीं कर सकता कुछ तो राष्टा होंगा साहब कुछ तो कीजिए मैं और मेरा परिवार रोड़ पर आ जाएंगे साहब ऐसा मत कीजिए मेरी साथ साजेद वो बैंक की फाइल जी सर अभी देता हूँ भाईजान आप यहाँ आप कौन आप यहाँ क्या कर रहे हैं भाईजान सर किस्तना चुकाने के कारण बैंक वालों ने मेरा ढवा जब्त कर लिया है हमारी मदद करो सर हमारे पास खाने पीने को कुछ नहीं है सर प्लीज सर हमारी मदद कीजिए साजेद यह सर साजेद इनका सारा लोन मैं भरूँगा और इनके पीपर वर्ट तयार करवाओ इनका ढवा बंद नहीं होना चाहिए ओगे सर मगर सर आप कौन है और आप मेरी मदद क्यों कर रहे हैं भायजन आपने मुझे नहीं पहचाना नहीं नहीं सर मैंने नहीं पहचाना भायजन आपका और मेरा बहुत पुराना हिसाब है आपको याद है 15 साल पहले आपकी ढ़ावी पर एक लड़का आया करता था जिसको आप रोज खाना खिलाया करते थे भायजन आप याद करिए मैं वही लड़का सुहेर हूँ जिसको आपने सीख दी थी कि बेटा जिन्दगी में कैसा भी वक्ता जाए लेकिन कभी हार मत मानना आज आपकी सीख की बज़े से ही मैं यहां तक पहुँचा हूँ मैं इस बैंक का ओनर हूँ भायजन आज मैं जो कुछ भी हूँ मैं आपकी बज़े से हूँ थेंक यू भायजन आपने मुझे सही रास्ते पर डाला तब ही मैं इस काबिल बना हूँ कि मैं आपका पंदरा साल पुराना हिसाब चुका सकूँ बहुत बहुत शुक्रिया भाई हमारे अच्छे कर्म एक दिन हमारे पास लोटकर जरूर आते हैं